हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। तो देखिए, एक मैंने ट्रांसपेरेंट थैली ली है और उसको मैंने कट कर लिया है। लंबाई है इसकी आठ इंच की, चौड़ाई है इसकी छः इंच की। अब इसके ऊपर हम चैन अटैच करेंगे। चैन की उल्टी साइड हम ऊपर कर देंगे। तो जो ट्रांसपेरेंट मैंने थैली ली है, जो कपड़े आते हैं मार्केट से, वो थैली कट करके मैंने ली है यहाँ पर। फिर इस तरीके से फोल्ड करेंगे और इसके ऊपर हम एक सिलाई और लगा देंगे। अब एक मैंने कपड़ा लिया है, दस बाई आठ इंच का है ये कपड़ा। अब देखिए इस तरीके से हम रखेंगे, आधा इंच अंदर की तरफ करके फिर रखा है मैंने इस चैन को, यहाँ पर अटैच कर देंगे कपड़े के साथ में। अब देखिए यहाँ पर टॉप स्टिच करेंगे इसको, फिर इसको इस तरीके से पलट देंगे। पलट कर फिर देखिए साइड से हमको इस तरीके से डबल फोल्ड करना है, जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको, और यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। अब यहाँ से भी डबल फोल्ड कर देंगे और इसके ऊपर सिलाई लगा देंगे। ये सिलाई मैंने इसके तीन साइड लगा दी है और ये एक पाउच बन करके तैयार हो जाती है कुछ इस तरीके से। इस तरीके की मैंने तीन पाउच बनाई हैं, दो तो सेम साइज़ की हैं और एक पाउच का थोड़ा साइज चेंज है, चौड़ाई थोड़ी सी ज़्यादा है और इधर से लंबाई दो इंच कम है। तो इनको एक बार साइड में रखते हैं, यूज करना मैं बाद में बताऊंगी इनका। अब एक मैंने सीट तैयार की है, यहाँ से है चौड़ाई इसकी पाँच इंच की, लंबाई साढ़े चौबीस इंच की। देखिए मैंने फोम सीट लगाकर लाइनिंग लगा करके फिर मैंने रेडी किया है इसको। और अब देखिए सीधी साइड से हमको चैन अटैच करनी है, चैन की उल्टी साइड मैंने नीचे की तरफ कर रखी है। अब इसको यहाँ से पलटेंगे, टॉप स्टिच कर देंगे इसको। अब इसका सेंटर निकालेंगे यहाँ से चौड़ाई से, दूसरी साइड से भी सेंटर निकालेंगे। छोटा सा कट लगा देंगे सेंटर में ताकि हमको मार्किंग करने की ज़रूरत ना पड़े। अब एक पीस मैंने और तैयार किया है फोम सीट के साथ और लाइनिंग के साथ में इस तरीके से।
इसकी चौड़ाई है साढ़े नौ इंच की, लंबाई है साढ़े बीस इंच की। अब इसको डबल फोल्ड करेंगे और यहाँ सेंटर निकालेंगे इसका। अब इसकी सीधी साइड ऊपर करके रखेंगे। लंबाई वाले पार्ट को इसकी सीधी साइड नीचे की तरफ़ करके सेंटर से सेंटर मिलाएँगे और चेन को आधा इंच छोड़ते हुए फिर यहाँ पर सिलाई लगाना शुरू करेंगे और आधा इंच कपड़ा बच गया ऊपर वाले पार्ट का, तभी यहाँ से इस तरीके से फोल्ड कर लेंगे। और इसको घुमाते हुए हम जो है चा, चारों तरफ़ से जो है इसके ऊपर हम अटैच कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, बेल आइकन को प्रेस करना ताकि आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुँच सके। वीडियो पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करना, कमेंट करके भी बताना कि आज के ये आइडियाज़ आपको कैसे लगे। तो देखिए यहाँ से चैन को भी हम देखिए इस तरीके से फोल्ड करते जाएँगे और सील करके हम अटैच करते जाएँगे। तो यहाँ मैंने सिलाई लगा रखी थी, थोड़ा सा झोल आ रहा था तो मैंने यहाँ से जो है सिलाई खोल दी है इसकी। अब इसकी सिलाई कंप्लीट हो जाती है यहाँ पर। अब कॉर्नर को इस तरीके से हम कट कर देंगे। अब यहाँ पर चैन को भी कॉर्नर से हम कट कर देंगे। अब हम इसको एक बार के लिए सीधा कर लेंगे। तो देखिए यहाँ से जो सिलाई मार्जिन है ये रनर के अंदर आएगा, तो इसको इस तरीके से अंदर की साइड दबाएँगे और इसके ऊपर भी हम सिलाई लगा देंगे। अब हम इसको सीधा कर लेंगे। चैन बंद करने के बाद इसका लुक कुछ इस तरीके से आया है। अब इसके ऊपर एक पट्टी हम इस तरीके से अटैच कर देंगे सेंटर में। फिर देखिए कुछ ज्वेलरी है हमारे पास इस तरीके से, और ये क्या होता है, इनके ऊपर का जो भी पैकिंग आती है वो फट जाती है थैली। तो देखिए मैंने jewellery box बना करके आज ये तैयार किया है। इस तरीके से देखिए हम इसके अंदर ज्वेलरियाँ डालेंगे सारी पाउच के अंदर।
ये देखिए, बिल्कुल सेफ रहेंगी इसके अंदर। और इस तरीके से हम इसके अंदर डाल देंगे। इसके अंदर आठ से दस पाउच और भी बना करके इतनी ज्वेलरी आप इसके अंदर डाल सकते हो। ये देखिए, तो अभी के लिए मैंने तीन ही बनाई है, बाकी बाद में बनाते जाएंगे और डालते जाएंगे जैसे ज्वेलरी आएंगी। तो कमेंट करके ज़रूर बताना आज का आइडिया आपको कैसा।